जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां chanderbadni। मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से आपको भक्ति से जुड़ी हुई और दैनिक राशिफल, मासिक राशिफल, साप्ताहिक राशिफल की जानकारी अवगत कराई जाती है। तो मित्रों, आप सभी पे माँ भगवती आद्यशक्ति chanderbadni का आशीर्वाद बना रहे, यही माँ भगवती के चरणों में प्रार्थना। और मित्रों, आज जो हम वीडियो लेके आए हैं वह वीडियो है कि भगवान ganesh ji को tulshi क्यों नहीं चढ़ाई जाती है। तो आप सभी लोग जो है वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें और आखिरी तक वीडियो को अवश्य देखें और वीडियो को अपने इष्ट मित्रों के साथ सभी शेयर करें कि कहीं आप भी भगवान ganesh ji का पूजन करते हुए tulshi भगवान ganesh ji को समर्पित तो नहीं करते, और अगर करते हो भगवान ganesh ji को tulshi तो उस पूजा का फल आपको प्राप्त होता है या नहीं होता है, यह इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को पता चलेगा। तो जितने भी आज हमारे साथ chanderbadni bhakti ras page के माध्यम से पहली बार हमसे जुड़े हैं वह हमारे वीडियो को शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन अवश्य दबाएं। तो अब मित्रों, बात करेंगे कि भगवान ganesh ji को जो है tulshi क्यों नहीं चढ़ाई जाती है। तो हिंदू मान्यताओं के अनुसार कोई भी शुभ कार्य करने से पहले भगवान ganesh ji की पूजा की जानी बहुत जरूरी होती है और बुधवार को पूरे विधि विधान के साथ भगवान ganesh ji की पूजा की जाती है। भगवान गणेश जो हैं वह भक्तों पर प्रसन्न होकर के उनके दुखों को हरते हैं और उनकी समस्त मनोकामनाओं को भगवान ganesh ji पूरा करते हैं। भगवान गणेश जो हैं खुद रिद्धि सिद्धि के दाता और शुभ लाभ के प्रदाता माने गए हैं। वह भक्तों की सभी बाधा, संकट, रोग, दोष, दरिद्रता को दूर करते हैं और शास्त्रों के अनुसार जो है श्री ganesh ji की विशेष पूजा का दिन जो है बुधवार माना गया है। बुधवार को भगवान ganesh ji का विशेष पूजन किया जाता है। लेकिन प्रथम पूज्य भगवत भगवान ganesh ji जो हैं ganpati जी महाराज को tulshi अर्पित करना या उनके भोग में tulshi जी को शामिल करना वर्जित क्यों माना जाता है, ऐसा किस लिए होता है, यह हम आज के वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाह रहे हैं। और आप लोग जो है वीडियो को शेयर जरूर करते रहें ताकि सभी को यह जानकारी, जितने भी सनातन धर्म प्रेमी हैं सबको यह जानकारी अवगत हो सके। तो आइए जानते हैं कि क्यों भगवान ganesh ji को tulshi नहीं चढ़ाई जाती है। तो एक पौराणिक कहानी कथा के अनुसार जो है धर्मात्मज नाम के एक राजा हुआ करते थे और उनकी एक बेटी थी जिसका नाम था tulshi. अब tulshi जो थी जब वह बड़ी हुई तो वह अपने विवाह की इच्छा लेकर जो है वह tulshi जो है लंबी यात्रा पर निकली। कई जगहों की यात्रा करने के बाद tulshi जी जो हैं वह गंगा जी के किनारे आए और तप करते हुए भगवान श्री ganesh ji उन्हें नजर आए।
अब तब तपस्या के दौरान भगवान ganesh ji जो थे वह रत्नों से जड़े हुए सिंहासन पर विराजमान थे। उनके समस्त अंगों पर, भगवान ganesh ji के समस्त अंगों पर जो था चंदन लगा हुआ था। चंदन का लेपन भगवान ganesh ji के संपूर्ण अंगों पे हो रखा था। और गले में भगवान ganesh ji ने स्वर्णमणि रत्न जड़ित जो है सुंदर सी एक माला पहने हुए थे। और कमर पर जो है भगवान ganesh ji जो है रेशम का पीतांबर लपेट करके बैठे हुए थे और तपस्या में लीन थे। उनके इस रूप को जब माता tulshi ने देखा तो वह ganesh ji से विवाह करने के लिए उसने मन बना दिया। ganesh ji के इस स्वरूप पे माता tulshi मोहित हो गए और उसने, उन्होंने ganesh ji से विवाह करने का मन बना लिया। अब tulshi जी ने जो है भगवान, जो tulshi जी हैं जो अब भगवान ganesh ji के पास गई और उन्होंने ganesh ji की जो है तपस्या भंग कर दी। फिर ganesh ji के सामने तपस्या भंग करके विवाह का प्रस्ताव भगवान ganesh ji के सामने tulshi माता ने रखा। अब तपस्या भंग होने पर, जब ganesh ji की तपस्या भंग हुई तो तपस्या भंग होने से ganesh ji जो है नाराज हो गए। उन्होंने क्या करा, जो tulshi माँ का विवाह का प्रस्ताव था, ganesh ji ने tulshi जी का विवाह का प्रस्ताव जो था वह ठुकरा दिया और कहा कि मैं एक ब्रह्मचारी हूं, मैं ऐसा नहीं कर सकता, ऐसा भगवान ganesh ji ने कहा। अब tulshi जी ने जब यह बात सुनी तो tulshi माता को अपना, उन्होंने अपना अपमान समझा इस बात को सुन करके, और tulshi जी को गुस्सा आ गया और उन्होंने ganesh ji को श्राप दे दिया और कहा कि तुम ब्रह्मचारी, तुम जो हो ब्रह्मचारी नहीं रहोगे, बल्कि तुम्हारे दो दो विवाह होंगे। ऐसा ganesh ji को उन्होंने श्राप दे दिया। अब ganesh ji ने जब यह बात सुनी, ganesh ji को जब यह बात, जब ganesh ji ने यह बात सुनी तो ganesh ji ने भी, ganesh ji को भी गुस्सा आया और ganesh ji को भी कोप हुआ और ganesh ji ने भी tulshi जी को श्राप दे दिया। श्राप दिया और कहा कि तुम्हारा जो विवाह है वह एक असुर के साथ में होगा, अब एक असुर की तुम जो है पत्नी बनोगी। तो जैसे ही tulshi जी ने इस प्रकार का ganesh ji का श्राप सुना कि ganesh ji ने इस प्रकार का श्राप दे दिया है, तो जो है tulshi जी को बड़ा जो है, tulshi जी जो है बहुत अपमानित हुए। और tulshi जी को जब पता चला कि अब मैं एक असुर की पत्नी बनूंगे, तो तुरंत उन्होंने tulshi जी ने जो है ganesh ji से माफी मांगी, प्रार्थना करी। तो ganesh ji जी ने फिर क्या करा, ganesh ji से जब उन्होंने प्रार्थना करी, विनती करी, तो ganesh ji ने कहा कि इस पर ganesh ji ने कहा कि तुम जो हो भगवान विष्णु की तुम प्रिय होगी और कृष्ण भगवान की भी तुम प्रिय होंगे, और साथ साथ में जो है कलयुग में जो है जगत को, कलयुग में कलयुग को जगत और जीवन और मोक्ष देने वाले आप माने जाओगे। कलयुग में जो है आप जो है जीवन देने वाले और मोक्ष देने वाले माने जाओगे और विष्णु भगवान के और कृष्ण भगवान के तुम प्रिय माने जाओगे, ऐसा ganesh ji ने उन्हें वरदान दे दिया। भगवान ganesh ji ने कहा कि सारे तुम्हारे जो हैं जितने भी पृथ्वी लोक में या जितने भी देवलोक में जितने भी देवी देवताएं हैं, जितनी भी देवी देवता हैं, सबके भोग में जब सभी को भोग लगाया जाएगा तो तुम्हारा विशेष महत्व होगा और सबके भोग में तुम सम्मिलित हो जाओगे। लेकिन सबके भोग में शामिल तो तुम होंगे, परंतु मेरी पूजा में तुम्हें चढ़ाना अशुभ माना जाएगा। इसलिए ganesh ji ने ऐसा उन्हें वरदान दे दिया। तो उसी दिन से जो है भगवान ganesh ji की पूजा में tulshi नहीं चढ़ाई जाती है। इसलिए भगवान ganesh ji की पूजा करते समय आप लोग सभी लोग ध्यान रखें कि भगवान ganesh ji का जब पूजन आप करें तो tulshi भगवान ganesh ji को समर्पित आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। ganesh ji का जब भी पूजन वंदन करें तो tulshi जो है ganesh ji को नहीं चढ़ानी है। ऐसा आप सभी लोग जो है प्रयास करें। हमारा जो सनातन धर्मी जितने भी बंधु बांधव हैं, इष्ट मित्र हैं, जो भी भगवान का पूजन, ganesh ji का पूजन, क्योंकि ganesh ji का पूजन तो हर कार्य में आरंभ प्रारंभ करने में ganesh ji का पूजन किया जाता है, तो ganesh ji की पूजा के बिना कोई भी पूजा हमारे यहाँ सनातन धर्म में शुभ नहीं मानी गई है। इसलिए जब भी आप लोग ganesh ji की पूजा करें तो tulshi जो है ganesh ji को बिल्कुल भी आपको समर्पित नहीं करनी है, यह विशेष आपको ध्यान रखना है। तो मित्रों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा यह आप कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप एक लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें और वीडियो को जो है अधिक से अधिक लोगों को आप जो है साझा करें, शेयर करें, ताकि अधिक से अधिक लोगों को यह जानकारी प्राप्त हो सके, अधिक से अधिक लोग हमारे वीडियो के माध्यम से लाभान्वित हो सकें और सभी को यह पता चले कि ganesh ji को tulshi जी जो है वह समर्पित नहीं करनी है। और जितने भी लोग ganesh ji का पूजन करते हैं, सभी सनातनी जो हैं ganesh ji का पूजन करते हैं, तो सबको यह पता चलना चाहिए कि ganesh ji को tulshi जी जो है वह समर्पित नहीं करनी है। अगर आपने ganesh ji को tulshi समर्पित समर्पित करी तो उस पूजा का कोई भी फल आपको प्राप्त नहीं होगा। इसलिए जितने भी आपके इष्ट मित्र हैं, बंधु बांधव हैं, सभी के साथ आज हमारे इस वीडियो को आप शेयर करें ताकि सभी को पूजा का फल प्राप्त हो सके, भगवान ganesh ji का आशीर्वाद प्राप्त हो सके। तो यही हमारी आप सभी से प्रार्थना है कि आप वीडियो को शेयर करें ताकि आप सभी को यह जो है सब सनातन धर्म के बारे में पता चल सके और ganesh ji का पूजन करते समय आप यह जो है अपराध ना करें। तो इसलिए आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से आप जरूर बताएं। आगे वीडियो के अनेक अनेक जानकारी, जो भी धर्म शास्त्रों के अनुसार और हमारे सनातन धर्म के अनुसार जो भी जानकारी है समय समय पे आपको अवगत हम कराते रहेंगे। तब तक के लिए जय श्री राधे, माँ भगवती का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। हर हर महादेव शंभु।